हेलो दर्शकों, मैं अलख निरंजन सिंह हूँ, इकोनॉमिक्स और फाइनेंस का प्रोफेसर। पहले मैं इंडियन इकोनॉमिक सर्विस में था, उसके पहले सिविल सर्विसेज आईएएस जिसको आप बोलते हैं उसमें था, और मेरा लेटेस्ट प्रोफेशन था वॉल स्ट्रीट पर इक्विटी रिसर्चर का। मैं CFA चार्टर होल्डर हूँ, जो कि आप लोग जानते होंगे अधिकांश लोग कि फाइनेंस का सबसे प्रेस्टिजियस सर्टिफिकेशन है। तो मैं पीएचडी इन इकोनॉमिक्स किया यूएसए से, फिर एमबीए फाइनेंस किया नंबर वन इंस्टीट्यूट से, और CFA चार्टर भी किया हूँ। तो आज मैं अडानी के कंपनी के बारे में बताना चाह रहा हूँ जो आजकल न्यूज में है, चर्चे में है, क्योंकि उस पर हिंडनबर्ग का बहुत ही घातक रिपोर्ट आया है। और हिंडनबर्ग लिख रहा है नीचे कि the seven listed companies of Adani group are 85% plus over valued, यानी कि अडानी का जो अभी सातों ग्रुप की कंपनियाँ हैं उनका मूल्यांकन पचासी परसेंट से ज़्यादा है, यानी कि जो सौ रुपये की चीज़ है अभी वो सिर्फ पंद्रह रुपये में मिलनी चाहिए। और ये बोलते हैं कि even if you ignore our investigation and take the company's financials as face value, और ये कह रहे हैं कि आप हमारे इन्वेस्टिगेशन को इग्नोर कर दीजिए और अपने फाइनेंशियल्स, इनके फाइनेंशियल्स का जो है फेस वैल्यू उनको लीजिए। तो मैं उसी हिसाब से एनालाइज करूंगा और आप लोगों को बताऊंगा कि सच्चाई क्या है, क्या ये साजिश है या वास्तव में अडानी ग्रुप ने इतनी ज़्यादा गड़बड़ी की है कि इसका वैल्यूएशन जो है सो आर्टिफिशियली ऊपर है, यानी कि मार्केट के हिसाब से नहीं होना चाहिए, इकोनॉमिक फंडामेंटल्स के हिसाब से इतनी वैल्यू नहीं होनी चाहिए, या कुछ और है। तो अब प्रश्न ये उठता है कि क्या हिंडनबर्ग ग्रुप ने झूठ बोला? नहीं नहीं, वे इतने बेवकूफ़ नहीं हैं कि झूठ बोलेंगे। सीधे झूठ बोलेंगे तो उनको अमेरिकन कोर्ट से जो है सो सज़ा मिल जाएगी और उनको अडानी ग्रुप को मुआवजा भी देना पड़ जाएगा। तो क्या उन्होंने सच बोला? अरे नहीं नहीं, इतने भी ईमानदार नहीं है कि वे सच बोल देंगे। वे भी यहाँ पे बिजनेस में हैं, पैसे कमाने के लिए हैं। तो फिर क्या बोला? अच्छा चलिए, अब हम लोग इसको डिसाइड करते हैं और आप लोग भी डिसाइड करेंगे। हम लोग जो है सो इसका एनालिसिस करते हैं, मैं एनालिसिस करता हूँ, आप लोग सुनिएगा और उसके बाद जो है सो आप लोग डिसाइड कीजिएगा और मैं अपना रिकमेंडेशन दूंगा कि अडानी ने बोला क्या। ठीक है, तो अब मैं यहाँ पे फाइनेंशियल्स आपके सामने फिर से कर रहा हूँ। ये मैं अभी पहली बार वीडियो बना रहा हूँ, इसलिए मुझे थोड़ी दिक्कत है इसको संभालने में, लेकिन शायद अब ठीक हो गया है। हम्म। तो इनका ये देखिए फाइनेंशियल रिपोर्ट, तो ये कहते हैं कि अमेरिका के हिसाब से ले रहे हैं कि 48 बिलियन डॉलर की कंपनी है, क्योंकि ये जो है सो पता नहीं अब ये इसमें किसमें 48 मिलियन की कंपनी शायद बोल रहे हैं। हाँ, 48 मिलियन डॉलर की कंपनी है, क्योंकि यूएस डॉलर मिलियन लिखे हुए हैं यहाँ पे, ये देखिए, तो ये यूएस डॉलर मिलियन लिखे हुए हैं। तो ये लोग कह रहे हैं कि हमारी कंपनी जो है सो ये अमेरिका के हिसाब से मिड कैप है, इंडिया के हिसाब से ये बड़ी कंपनी हो जाएगी, क्योंकि इंडिया के हिसाब से तो भाई ये रुपीज़ करोड़ में है, मिलियन इंडियन रुपीज़, यानी कि ये इसमें अगर आप 10 से भाग दे दें ये जो अमाउंट है तो आपका करोड़ में हो जाएगा। यानी कि अडानी इंटरप्राइजेज जो है सो इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख, चार लाख करोड़ की कंपनी है। वैसे ही अडानी ट्रांसमिशन जो है सो तीन लाख करोड़ की कंपनी है, और अडानी टोटल गैस जो है सो चार लाख सत्ताईस हजार करोड़ की कंपनी है। तो इस ढंग से आप लोग निकाल सकते हैं। तो इंडिया के हिसाब से तो ये बड़ी कंपनी है, पर अमेरिका के हिसाब से ये मिड कैप कंपनी है, क्योंकि वहाँ पे लार्ज कंपनियाँ जो होती हैं वे कम से कम, ओ वेल अमेरिका के हिसाब से चूँकि ये मिलियन यूएस डॉलर है तो 48 बिलियन कुछ तो ठीक है, जो भी हो, वे 100 बिलियन से ऊपर की कंपनियों को बड़ी कंपनियां कहते हैं, लेकिन मेरे ख्याल से तो वो 50 बिलियन की भी कंपनी बड़ी कंपनी में आ जाती है। ठीक है, तो ये बता रहे हैं कि मिड कैप कंपनी जो है सो एक साल में 101% ग्रो कर गई अडानी एंटरप्राइजेज, 36% ग्रो की अडानी ट्रांसमिशन, अडानी ग्रीन एनर्जी का वैल्यू सिर्फ 4% ही बढ़ा, और अडानी पोर्ट्स का सिर्फ 8% बढ़ा, और बाकी कंपनियों का जो है तो कुछ का एक सौ सड़सठ परसेंट बढ़ गया है, जिसमें है कि अडानी पावर और अडानी विल्मर का एक सौ उनचास परसेंट बढ़ा है। तो अब अडानी की सभी कंपनियां तो ऐसे नहीं बढ़ी हैं बराबर गति से, जो सबसे धीरे बढ़ी है वो अडानी ग्रीन एनर्जी है, सिर्फ चार परसेंट की गति से बढ़ी, और अडानी पोर्ट्स जो कि एस्टेब्लिश्ड कंपनी है, काफ़ी पुरानी कंपनी है, शायद अडानी की सबसे पुरानी कंपनी, वो सिर्फ आठ प्रतिशत गति से बढ़ी है, और बाकी सबका तो आप देख ही रहे हैं। और ये जो है सो तीन साल में बता रहा है कि स्टॉक का कितना गुना बढ़ा, तो यानी कि तेरह सौ अंठानवे परसेंट का मतलब हुआ कि चौदह गुना, यानी कि जो चीज़ एक रुपये की थी अडानी के स्टॉक आज से तीन साल पहले वो चौदह रुपये की हो गई। वेल, अब तो गिर गया है, लेकिन अभी जो जिस समय ये लोग डाटा दिए हैं उस हिसाब से बता रहे हैं कि तीन साल में वो चौदह गुना बढ़ी और अडानी ट्रांसमिशन सात गुना बढ़ी, अडानी टोटल गैस जो है वो इक्कीस गुना बढ़ी और अडानी ग्रीन एनर्जी नौ गुना बढ़ी। सबसे कम बढ़ी है तीन साल में अडानी पोर्ट्स, जो कि दुगना भी नहीं हुई है। अंठानवे परसेंट मतलब अगर दो सौ होता तो मैं बोलता कि ठीक है दुगना हो गई है, लेकिन दुगना से थोड़ी सी कम है। और अडानी विल्मर का तो खैर ये इस्टेब्लिश ही बहुत लेट हुई है, इसलिए जो है सो लिखा है कि फरवरी 2022 में ये जो डबल स्टार लगाए हुए हैं ना, तो ये देखिए डबल स्टार पे बता रहा है कि ये फरवरी 2022 में बढ़ी थी, लेकिन फरवरी 2022 से अब हो गया मार्च 2000, फरवरी 2023, तो करीब करीब एक साल, लेकिन ये रिपोर्ट जनवरी में आ गई थी, तो यानी कि साढ़े ग्यारह महीने में का उन्होंने डाटा दिया है। हो सकता है डाटा पहले का भी हो, ये नहीं कि जिस दिन की रिपोर्ट आई है उसी दिन का हो, बट जो भी हो, पर चूँकि स्टॉक के प्राइसेस डेली के मिलते हैं तो ये रिपोर्ट ज़्यादा पुरानी नहीं हुई होगी, जिस दिन पब्लिश हुई होगी उसके एक दिन पहले का रिपोर्ट होगा ये। तो इस ढंग से बता रहे हैं, तो ये कह रहे हैं कि ये ओवर वैल्यूड है और इनका दाम बहुत ज़्यादा बढ़ा। तो हम लोग देखेंगे कि ये ओवर वैल्यूड है या नहीं, क्या इसमें कुछ अनयूजुअल है और कंपनियां इस ढंग से बढ़ी हैं या नहीं बढ़ी हैं। तो देखिए टेस्ला जो है सो अमेरिका की सबसे बड़ी कंपनी थी और उनके जो सीईओ हैं मिस्टर एलॉन मस्क, वे सबसे धनी भी व्यक्ति थे करीब डेढ़ दो साल तक, अब तो नहीं रहे, अब दूसरे नंबर पे आ गए हैं, तो या कभी-कभी तीसरे पे भी चले जाते हैं, लेकिन जो भी हो, तो उनका जो स्टॉक था वो एक मार्च बीस को, यहाँ पे जो मैं लिखा हूँ, ये चौंतीस डॉलर तिरानवे सेंट का था। वो एक नवंबर इक्कीस को, यानी कि एक साल आठ महीने में, बीस महीने में वो पैंतीस से तीन सौ बयासी हो गया, यानी कि ग्यारह गुना, ग्यारह सौ परसेंट, या कह सकते हैं आप एक हज़ार चौरानवे परसेंट। तो अगर अडानी वैसा हुआ तीन साल में जा कर के दुगुना, या जितना एलन मस्क का हुआ था डेढ़ साल में ही, तो कोई बहुत अनयूजुअल बात तो नहीं है। तो इसलिए जो है सो ये पॉसिबल तो है कि हाँ कंपनियां ग्रो कर जाती हैं। अब ये ऐसा क्यों पॉसिबल होता है? क्योंकि जो कंपनियों का तीन स्टेज होता है ग्रोथ का, पहले तो कंपनियां नई नई खुलती हैं, तो जब नई नई खुलती हैं तो उनके पास सिर्फ आइडिया होता है कि देखिए भाई हम मार्केट में लीडर हैं, हमारा कोई कंपटीटर नहीं है, हमारे पास पेटेंट है, तो हम तो जो है सो जो अभी कुछ दिनों तक खूब कमाएंगे, लेकिन हाँ शुरू में हमारा गेस्टेशन पीरियड रहेगा, दो साल का, तीन साल का या एक साल का जो भी है, तो उस बीच हमारी कैश फ्लो नेगेटिव हो सकती है। लेकिन फ्यूचर वैल्यू जो है सो मेरा बहुत हाई होने वाला है, क्योंकि मेरा कोई कंपटीटर नहीं है और नहीं तो मैं कुछ नया कर रहा हूँ और नहीं तो मेरे पास कुछ ऐसा इनसाइडर इंफॉर्मेशन है या मेरे पास ऐसा कोई सपोर्ट है जिससे कि मैं जो है सो कमा लूँगा। तो अगर किसी के पास उसका सपोर्ट है, मान लीजिए किसका सपोर्ट, प्रधानमंत्री जी का ही सपोर्ट हो सकता है, अमेरिकन राष्ट्रपति का सपोर्ट हो सकता है, जैसे कि एलोन मस्क को ट्रंप का सपोर्ट था तो वो जो है सो भाई 20 महीने में जो है सो ग्यारह गुना बढ़ गया और उसके बाद ट्रंप हार गया, बाइडेन आए हैं तो बाइडेन का सपोर्ट है नहीं, तो इसलिए जो है सो उसका स्टॉक ज़रा गिर गया है। तो ठीक है, वो डिपेंड करता है अपनी अपनी किस्मत पे कि कब किसको किसका सपोर्ट मिल जाए। उसको अंग्रेजी में टेक्नोलॉजिकल इनोवेशन या टेक्नोलॉजिकल एडवांटेज भी बोलते हैं, क्योंकि वो उस स्पेसिफिक कंपनी को फ़ायदा पहुँच रहा है तो उस केस में जो है सो उसका ग्रोथ पीरियड बहुत हाई रहता है और ग्रोथ पीरियड हाई रहने के चलते उसके जो है सो मार्केट में वैल्यू बहुत ज़्यादा होती है। तो इसलिए अगर ये कहना कि ये 85 परसेंट ओवर वैल्यूड है क्योंकि ये इस ढंग से बढ़े हैं इतनी तेज़ी से, ये गलत है। ये कोई ज़रूरी नहीं है। बहुत कंपनियों के साथ ऐसा हुआ है कि वे बहुत तेज़ी से बढ़े शुरू शुरू में, जब वे मैच्योर हो जाते हैं, जैसे कि अडानी पोर्ट्स है तो देखिए उसका ग्रोथ सिर्फ आठ परसेंट रहा है और तीन साल में 98 परसेंट हुआ है, क्योंकि उसके और भी कुछ उसको और भी नए पोर्ट्स मिले हैं, तो इसलिए जो है उसका ग्रोथ 98 परसेंट हुआ तीन साल में, जो कि काफ़ी इम्प्रेसिव तो है एक एस्टेब्लिश्ड कंपनी के लिए, लेकिन उतना भी नहीं है। अगर कंपनी के पास अच्छे प्रोजेक्ट्स हैं, उनको अच्छा बिजनेस मिल रहा है, तो तीन साल में दुगुना होना कोई बहुत आश्चर्य वाली बात नहीं होती है स्टॉक मार्केट में। ठीक है, तो इसलिए इसमें कोई अनयूजुअल तो नहीं है। अब हम दूसरे पेज पे चलते हैं और दूसरे पेज पे ये बोल रहे हैं कि क्यों 85 परसेंट ओवर वैल्यूड है। तो इनका ये कहना है <coughs> सॉरी कि ये जो सभी ग्रुप हैं इसमें मल्टीपल यानी कि जो उनका P by E price by earning यानी कि जितना अर्न कमा रहा है वो अडानी ग्रुप के प्रॉफिट जितने हो रहे हैं पर शेयर, ठीक है। जैसे कि मान लिया उनके पास जो है सो एक हज़ार करोड़ का प्रॉफिट हुआ और उसमें एक लाख शेयर हैं, तो पर शेयर जो है सो एक रुपये का फ़ायदा हुआ, ठीक है। तो उस ढंग से, या सॉरी जो भी हो, बट वो इस ढंग से होता है कि मान लिया कि उनको एक हज़ार करोड़ का फ़ायदा हुआ और उनके पास एक हज़ार गुने चलिए उनके पास जो है सो एक हज़ार करोड़ शेयर भी है, एक हज़ार करोड़ शेयर नहीं, रेदर एक हज़ार करोड़ शेयर हैं, तो पर शेयर एक करोड़ का फ़ायदा होगा, ठीक है। तो यही सिंपल मैथमेटिक्स है। अब तो ये कहते हैं कि प्राइस बाय अर्निंग रेशियो कि अगर उसको एक रुपया पर शेयर फ़ायदा हुआ तो इंडस्ट्री एवरेज है कि वो चौबीस रुपया उसका स्टॉक प्राइस होना चाहिए। लेकिन अडानी का बोल रहे हैं कि एक गुने आठ सौ पंद्रह यानी कि आठ सौ पंद्रह रुपया प्राइस है अडानी ग्रीन एनर्जी का, और अडानी पावर का तो भाई ठीक है उनतीस गुना ही है और चौबीस होना चाहिए। तो देखिए यहाँ पे ये भी कह रहे हैं कि इंडस्ट्री एवरेज चौबीस गुना है और अडानी पावर का उनतीस गुना है, तो कोई ज़्यादा अंतर तो नहीं है, चौबीस की जगह पे उनतीस रुपया है, तो इसमें तो कोई फ्रॉड वाली बात तो नहीं लग रही है। अब मैं बता देता हूँ कि इसके पीछे कारण क्या है। क्योंकि अडानी पावर जो है सो थोड़ी पुरानी कंपनी है, वो एस्टेब्लिश्ड हो गई है तो और उसमें कुछ कंपटीशन भी है, तो इसलिए जो है सो उसका प्राइस ठीक है। लेकिन अडानी ग्रीन एनर्जी में अडानी लीडर हो सकता है, और अगर वो लीडर है तो उसको जो है सो प्राइस एडवांटेज ज़्यादा होगा। तो अगर 815 है भी तो इसका मतलब ये नहीं कि अडानी ने फ्रॉड कर दिया है, ये उसका ग्रोथ वैल्यू है। तो जो प्राइस का फॉर्मूला होता है कि कैसे हम लोग निकालते हैं ये प्राइस फ्रॉम अर्निंग, तो उसको मैं नीचे लिखे हुए हूँ, और उसका फॉर्मूला है free cash flow to the firm divided by WACC minus G. WACC होता है weighted average cost of capital. दो तरीके से कैपिटल मिलते हैं, एक तो बैंक से लोन लिया, दूसरा मार्केट में डिबेंचर इशू कर दिया या बॉन्ड इशू कर दिया, और तीसरा स्टॉक से। तो अब है कि कितना परसेंट उसका इंटरेस्ट है अगर बैंक से लिया तो, और कितना परसेंट उसका शेयर का कॉस्ट है, दोनों का वेटेड एवरेज निकाल करके हम लोग वैक निकालते हैं। अब मान लिया वैक दोनों का आठ परसेंट होता है, लेकिन उसका ग्रोथ जो है वो सात परसेंट है, तो यानी कि जो भी उसका फ्री कैश फ्लो होगा उसमें सिर्फ हम पॉइंट जीरो वन से भाग दे देंगे, क्योंकि आठ परसेंट माइनस सात परसेंट तो एक परसेंट हुआ जो कि पॉइंट जीरो वन होता है। तो मान लिया उसका फ्री कैश फ्लो एक रुपया है और उसका ये वैक माइनस जी जो है वो पॉइंट जीरो वन है, तो वो जो उसकी वैल्यू सीधे सौ रुपये हो जाएगी। अगर फ्री कैश फ्लो दो रुपया है तो दो सौ रुपये हो जाएगी। तो इस ढंग से हम लोग जो है सो free cash flow to the firm को डिस्काउंट करके निकालते हैं। तो इस बात पे हिंडेनबर्ग रिपोर्ट ने कुछ भी नहीं कहा है, क्योंकि ये सब जो कंपनियाँ हैं, अडानी की सातों कंपनियाँ यहाँ पे, इन सबों का ग्रोथ एक समान नहीं होगा। जो नई कंपनियाँ हैं उनका ग्रोथ ज़्यादा होगा, क्योंकि एक तो लीडर हैं, नए नए हैं, मार्केट में लीडर हैं, नई चीज़ लाए हैं, तो इसलिए उनका ज़्यादा तेज़ी से ग्रोथ होगा, बहुत सारे कंज्यूमर मिल जाएँगे। अब जब सभी कंज्यूमर के घर में सोलर एनर्जी लग जाएगी तो फिर तो ग्रोथ रुक जाएगा। जैसे कि होता है कि सभी इंडस्ट्री के साथ होता है, सभी प्रोडक्ट के साथ, कि जैसे कि हम लोग कार नई आती है तो बहुत सारे खरीदने वाले होते हैं, शुरू में ज़्यादा लोग दाम भी देते हैं। इवन जैसे मोबाइल फ़ोन होता है, जब नया मोबाइल आता है वर्सन की एप्पल वर्सन फोर्टीन आ गया तो उसका दाम तो भाई पचास हज़ार एक लाख होगा, और वही छः महीने बाद जो है तो उसका दाम पच्चीस हज़ार हो जाता है। तो उसके पीछे कारण ये है कि शुरू में उसका डिमांड बहुत ज़्यादा होता है, तो बहुत ज़्यादा डिमांड होने के चलते जो है तो उसकी रेवेन्यू भी ज़्यादा होती है। तो इसलिए अगर कोई नई चीज़ आती है, जैसे इंडिया में ग्रीन एनर्जी नहीं आ रही है और उसमें अडानी अगर लीडर है तो उसका ग्रोथ बहुत तेज़ी से होगा और उसको पी बाई ई बहुत हाई होगा, ठीक है। तो इसलिए यह कहना कि भाई इंडस्ट्री एवरेज का 24 और अडानी का 815 है, नहीं हो सकता, यह गलत है, ठीक है। इसमें यहाँ पे देखिए दोनों मैच्योर हैं तो दोनों का कंपैरिजन ठीक है। यहाँ पे क्या है, अडानी पोर्ट्स का बोलता है कि इंफ्रास्ट्रक्चर जो है सो जो भी अर्निंग है उसका जो है सो दुगना होना चाहिए, लेकिन अडानी को तो कई पोर्ट अभी नए नए मिले हैं जिनको वो डेवलप कर रहा है, तो उसके पास तो भाई बहुत तेज़ी से विकास होगा, तो दुगना ही होना चाहिए, ये भी गलत है, ठीक है। तो इस ढंग से सभी में जो है सो इसने ये मान लिया है कि भाई इंडस्ट्री एवरेज से कंपेयर कर रहा है, जबकि इधर वाला जो है सो ये सब एवरेज कंपनियां नहीं हैं, ये भारत की नंबर वन कंपनियां हैं। हाँ, भारत की एवरेज कंपनी से अगर कंपेयर करता तो मैं कहता कि हाँ ठीक है भाई, लेकिन अडानी तो अभी नंबर वन कंपनी है अपने फील्ड में भारत की, उसका करीब करीब मोनोपोली है, तो इसलिए उसका ग्रोथ तो ज़्यादा होगा ही, वो सुपर नॉर्मल प्रॉफिट कमाएगा ही। हाँ, जहाँ पे एवरेज है तो देख लीजिए उसका P by E ratio industry average के बराबर ही है, करीब करीब चौबीस गुने उनतीस। तो ये कहना इसका हिंडेनबर्ग रिपोर्ट का कि अडानी ने फ्रॉड करके या चालबाजी करके अपना दाम बढ़ाया और उसका 85 परसेंट दाम घट जाना चाहिए, ये बिल्कुल गलत है। मैं बेस्ट फाइनेंस प्रोफेशनल में गिना जाता हूँ। जब मैं वॉल स्ट्रीट में था अमेरिका में, तो मेरे कलीग लोग बोलते थे कि भाई Alakh Singh से पूछ लो, वो उसको सबसे अच्छा इकोनॉमिक्स आता है और फाइनेंस भी आता है। तो मेरे जो एमडी है वो भी आकर के मुझसे पूछ लेते थे, इतनी मेरी इज्जत थी। अभी मैं इंडिया आ गया हूँ, तो अभी मैं इंडिया में आया हूँ और यह मेरा पहला रिपोर्ट है, ठीक है। तो इस ढंग से तो अच्छा, फिर दूसरा ये कर रहा है प्राइस बाई सेल्स रेशियो, ठीक है। सेल्स रेशियो जितना हुआ उसमें उसका कितना प्राइस होना चाहिए। तो ये लोग कह रहे हैं कि इंडस्ट्री एवरेज जो है, वही गलती फिर कि इंडस्ट्री एवरेज है कि जितनी सेल्स वैल्यू होती है एक साल की उतना ही उसका प्राइस होना चाहिए, वो उसका एक गुना। तो ये टोटल इसका, यानी कि ये लोग पर स्टॉक सेल्स निकालते हैं और उसके हिसाब से उसका प्राइस मल्टीपल निकालते हैं कि प्राइस बाई सेल्स ये करीब करीब 1.1 होना चाहिए। पर फिर वही गलती कर रहे हैं ये लोग। यहाँ पे देखिए, यहाँ 1.1 और यहाँ 1.3 है अडानी विल्मर के साथ, तो यहाँ पे तो ठीक है, और बाकी सब में अडानी को एडवांटेज है तो वो ज़्यादा आगे है। तो ये लोग इंडस्ट्री एवरेज से कंपेयर करना बेस्ट कंपनी को, ये सबसे बड़ी गलती है और ये अडानी ग्रुप को बदनाम करने के लिए है। अब जैसे कि आप ये कहिए कि भाई एवरेज स्टूडेंट जो है सो महीने का पचास हज़ार कमाएगा, जो टॉपर है वो तो पचास नहीं कमाएगा, वो तो पाँच लाख कमाएगा, और उसको अमेरिका में नौकरी लग गई तो हो सकता है वो महीने का बीस लाख भी कमाने लगे। तो एवरेज से लीडर को तुलना करना ये सबसे बड़ी बेवकूफ़ी है और हिंडेनबर्ग रिपोर्ट में यही किया गया है। अब ये जानबूझ के किया गया है या जो रिपोर्ट के राइटर हैं वे लोग अच्छे फाइनेंस प्रोफेशनल नहीं हैं, ये लोग लॉयर मुझे ज़्यादा लग रहे हैं। ये लोग मान रहे हैं कि सातों की सातों इंडस्ट्री एक समान है अडानी की और इसलिए सबको एवरेज से कंपेयर कर दो, ये सबसे बड़ी बेवकूफ़ी है, ठीक है। तो उन लोगों को ये सब नहीं करना चाहिए था, ये बहुत बड़ी बेवकूफ़ी है। और अडानी इस बेसिस पे अगर उनको चैलेंज करें तो वो केस जीत जाएंगे और उनको कुछ कंपेंसेशन देना पड़ जाएगा, क्योंकि ये बेसिक फंडामेंटल फाइनेंस की गलती है। और अगर अडानी को मुझसे कोई हेल्प चाहिए तो मैं उनको बता दूंगा, क्योंकि मैं तो बेस्ट फाइनेंस प्रोफेशनल में गिना जाता हूँ वॉल स्ट्रीट के, और आप लोगों को भी मालूम हो जाएगा मेरा रिपोर्ट सुनते सुनते। अब लास्ट कंपैरिजन किया है enterprise value, EV enterprise value यानी कि टोटल कंपनी की value divided by EBITDA. EBITDA होता है earning before interest tax depreciation and amortisation, ठीक है। तो ये तो जो फाइनेंस वाले लोग हैं वही समझ पाएंगे और अकाउंटिंग वाले, आप लोग तो जो जनरल लोग हैं वे तो नहीं समझ पाएंगे। तो इसमें भी बता रहा है कि वही गलती, मल्टीपल दिखा रहा है बारह गुने पंद्रह गुने दो गुने नौ गुने, जबकि अडानी तो भाई एवरेज कंपनी है नहीं। यहाँ पे देखिए जहाँ पे एवरेज कंपनी है अडानी पावर, उसमें बारह का तेरह है, इसमें वन पॉइंट वन का थ्री पॉइंट नाइन है और यहाँ पे चौबीस का ट्वेंटी नाइन है। तो जो एवरेज कंपनी है उसका तो मल्टीपल एवरेज है, तो फिर अडानी ने फ्रॉड कहाँ से कर दिया भाई? तुमने क्या बाकी का ये तो एप्पल के ऑरेंजेस से कंपेयर कर रहे हो। तो हाँ, जहाँ पे एप्पल एप्पल का कंपैरिजन हुआ है वहाँ पे तो अडानी का ठीक ही दिख रहा है, एवरेज से मैच कर रहा है। अब जहाँ पे अडानी लीडर है उसको तुम एवरेज से कंपेयर करके बोल रहे हो कि ओवर वैल्यूड है, ये तो तुम्हारी बेवकूफ़ी है। ये तो तुम नहीं जानते फाइनेंस, तुम समझते नहीं फाइनेंस, इसलिए ऐसी बात करते रहे हो। तो इसलिए हिंडनबर्ग को तो जो है सो आसानी से सू करके अडानी उनसे रिकवरी कर सकते हैं, इवन यूएस कोर्ट में भी, क्योंकि उनको घाटा तो बहुत ज़्यादा करवा दिया है।
ठीक है, तो ये दूसरी बात हुई। अच्छा, अब मैं लास्ट पेज पे जाता हूँ। उसने कहा है कि अडानी ग्रुप का जो है सो नेट डेट और ये करंट अकाउंट, मैं करंट रेशियो खुद कैलकुलेट किया, उन्होंने ये दिया था फिगर जो उनके बोल्ड में है पॉइंट फाइव पॉइंट नाइन, ये हिंडनबर्ग का रिपोर्ट है और ये मेरा खुद का कैलकुलेशन है। मैं गया था अडानी के बैलेंस शीट पे देखा, उनका करंट एसेट्स देखा, करंट रेशियो देखा, तो ये पाया कि जो है तो पहला जो वो पॉइंट फाइव दे रहे हैं, मेरे कैलकुलेशन से ये एक दिन पर निर्भर होता है, तो मेरा कैलकुलेशन जो है सो तीस सितंबर 2022 का डाटा है, तो उस हिसाब से उस दिन पॉइंट सिक्स थ्री था, ये पॉइंट फाइव बोल रहे हैं, ये पॉइंट नाइन बोल रहे हैं, तो ये वन पॉइंट फोर था, ये पॉइंट टू बोल रहे हैं, यहाँ पे भी बेटर था पॉइंट फोर सेवन, इसका पॉइंट एट कर रहे हैं तो ये वन पॉइंट एट नाइन आ रहा है, और ये लेटेस्ट फिगर है हमारे पास, ठीक है, इससे बाद का भी नहीं आया है क्योंकि ये तीस सितंबर 2022, आज से चार महीने पहले की ही तो बात है। यहाँ पे ये पॉइंट सिक्स लिख रहे हैं, पॉइंट सेवन, मेरा पॉइंट एट नाइन आया है, यहाँ पे ये वन पॉइंट टू लिख रहे हैं, मेरा वन पॉइंट टू एट आया, हाँ यहाँ पे वन पॉइंट फाइव इनका आया है और मेरा उसमें कम आ रहा है क्योंकि अडानी का जो है सो उसने कुछ पेमेंट्स नहीं किए हैं अपने इनको अकाउंट्स पेबल में, तो इसके चलते जो है तो उसकी लायबिलिटी जो है सो करंट अकाउंट में, ये करंट रेशियो में पेमेंट की बढ़ गई है, ठीक है। और अडानी को जो है सो कैश थोड़े जल्दी मिल गए, उसके जो अडानी के जो सब जो बकाया था जिससे उन्होंने पैसे लौटा दिए, लेकिन अडानी का जो बकाया है, मतलब कि अडानी जो दूसरे को देने वाला है वो तो अपने टाइम से लौटाएगा, तो इसलिए हो सकता है कि मेरा थोड़ा कम आ गया है, पर ये कोई ज़्यादा अंतर है नहीं, 1.5 और 1.4 में तो ज़्यादा अंतर नहीं, लेकिन बाकी इन सबों में जो है तो उन्होंने अंडर एस्टिमेट किया है, जबकि एक्चुअल में सिचुएशन ये है। मैं खुद उसके बैलेंस शीट पे जाके देखा हूँ अडानी के, तो इसलिए इसमें गलती का प्रश्न ही नहीं उठता है, मैं इसकी गारंटी भी लेता हूँ। तो एवरेज करंट रेशियो जो है तो पॉइंट नाइन वन है। वे कहते हैं कि करंट रेशियो वन होना चाहिए या वन से थोड़ा ज़्यादा हो तो ज़्यादा अच्छा है, ठीक है भाई, मैंने मान लिया, पर पॉइंट नाइन वन और वन में कोई ज़्यादा अंतर तो है नहीं, और ये हो सकता है दिसंबर के फिगर में वन से ऊपर भी हो जाए, जैसे कि ये है one point two eight, one point zero four, ये तो वन पॉइंट एट नाइन है अडानी ट्रांसमिशन का, और ये अडानी पावर का वन पॉइंट जीरो फोर है। देखिए जहाँ पे अडानी की एस्टेब्लिश्ड कंपनी जैसे अडानी पावर, वो जो है सो हर चीज़ में एवरेज से मैच करती है। ये कहते हैं कि एवरेज वन होना चाहिए, उसका वन पॉइंट जीरो फोर है। तो इन लोगों की बेसिक गलती है कि अडानी की सातों की सातों कंपनियों को ये जो है सो इंडस्ट्री एवरेज से कर रहे हैं। अब इससे बड़ी बेवकूफ़ी क्या हो सकती है कि <laughs> सात कंपनियाँ और सात एक जैसी तो हो नहीं सकती। ठीक है, अडानी सबके मालिक हैं, लेकिन सभी कंपनियाँ एक टाइम में थोड़ी पैदा हुई हैं। वो तो अडानी को जैसे जैसे मौके मिले वैसे वैसे वे कंपनी बनाते गए, और जब वे अच्छे मौके पे कंपनी बनाए हैं तो उनका जो है तो उस कंपनी का ज़्यादा वैल्यूएशन होगा, और जो कंपनी पुरानी हो गई है, मैच्योर हो गई है, ठीक है भाई, वो एवरेज में पहुंच गई है। अब एक दस साल के बच्चे की तुलना एक पैंतालीस साल के आदमी से नहीं ना कर सकते। तो ये तो जो है तो वही गलती कर रहा है कि जो नई नई कंपनियां हैं अडानी की, निष्क अब अडानी विल्मर तो बहुत ही नई कंपनी है, अब इसकी तुलना भी एवरेज से कर देना, ओह, मैं तो इनकी बेवकूफ़ियों पे हंस रहा हूँ कि इतने बड़े बेवकूफ़ कि जो सिर्फ एक साल भी पुरानी कंपनी नहीं है उसको इंडस्ट्री एवरेज से लगा दिया। तो भाई इसमें तो बहुत बड़ी गलती है। अडानी को ज़रूर इन लोगों से कंपनसेशन मांगना चाहिए कोर्ट में, ये जीत भी जाएंगे, मुझे बुला लेंगे तो मैं इनको ये सब जज साहब के सामने बता भी दूंगा, और बाकी तो मेरा वीडियो है ही, लेकिन हाँ मैं और भी बहुत कुछ जानता हूँ जो कि इस वीडियो में मैं नहीं बता रहा हूँ। वो तो मेरा पर्सनल इन्फॉर्मेशन है, अगर सभी को बता दिया पब्लिकली तो वे तो पहुंच जाएंगे मुझे अडानी से पहले जी से मिलने या मोदी जी के पास, और उसके बाद जो है उनसे पैसे ले लेंगे। तो इसलिए जो है सो मैं वही इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ जो पब्लिकली अवेलेबल है और जो कन्विंसिंग है, जो सत्य लगे आप लोगों को। ठीक है, तो आशा है आपको ये सब इंटरेस्टिंग लगा होगा। अब ये बोल रहे हैं एक और चीज़ ये लोग कि अडानी ग्रुप कंपनीज के बारे में जो ये लोग बोले कि इन्वेस्टिगेट कीजिए, हमारे इन्वेस्टिगेशन को नहीं भी मानिए। ठीक है, आ, ये यहाँ पे है, इस लाइन पे देख लीजिए यहाँ पे कि even if you ignore our investigation and take the companies. अब इनके इन्वेस्टिगेशन में क्या है, तो इन्होंने जो है तो उन्नीस सौ अंठानवे के फिगर लिए, आज है 2023। अब 25 साल के पहले अडानी ने क्या किया, उसका आज के स्टॉक से क्या वैल्यू है भाई, रिलेशन। 25 साल में तो एक जनरेशन ही मर जाती है, तो ये 25 साल पहले अडानी ने क्या किया उसको तुम आज कहानी में क्यों डाल रहे हो। अमेरिका का रूल है, और मैं चूंकि CFA चार्टर होल्डर हूँ और मैं इक्विटी रिसर्चर भी था, तो हम लोग तो सात साल से पुराना डाटा देखते ही नहीं है। आज की इक्विटी की प्राइस अगर देखनी है तो हम लोग मोस्टली सबसे ज़्यादा वैल्यू उसकी इस लास्ट क्वार्टर की होती है, उसका वेट जो है सो सौ में करीब तीस परसेंट हो जाता है। उसके लास्ट ईयर की वैल्यू जो है सो करीब बीस परसेंट हो जाती है। उसके पहले दूर दूर वो चले गए, तो ये तो जो पच्चीस साल पहले क्या, हम लोग तो पाँच साल से पहले का भी नहीं देखते हैं कि भाई पाँच साल पहले किसने क्या किया था इसके सीईओ ने। हाँ, पिछले पाँच साल में इसके फाइनेंशियल रिकॉर्ड कैसे हैं, इसका ग्रोथ कैसा है, और उस हिसाब से इसका आगे का फ्यूचर प्रिडिक्ट किया जा सकता है। तो मैं चूँकि इकोनॉमिस्ट भी हूँ तो मैं मैक्रो इकोनॉमिक फिगर भी लेता हूँ, जिसको टॉप डाउन अप्रोच बोलते हैं। और बॉटम अप्रोच कैसा भाई, ये कंपनी कैसे करेगी, इंडिविजुअल कंपनी, फिर इंडस्ट्री कैसी करेगी और नेशन कैसा करेगा। टॉप डाउन अप्रोच में है कि पूरा नेशन कैसा करेगा, यानी कि इंडिया एज ए कंट्री, अगर इंडिया एज ए कंट्री बहुत अच्छी कर रही है तो सभी कंट्री, सभी कंपनियों के लिए ये ब्राइट चांस हो जाता है कुछ अच्छा करना और उनका स्टॉक प्राइसेस बढ़ जाते हैं। और उसके बाद अगर कोई इंडस्ट्री ज़्यादा अच्छी कर रही है, जैसे आजकल ग्रीन एनर्जी का खूब चल रहा है, तो ग्रीन एनर्जी थोड़ा ज़्यादा सा करेगी और वही पेट्रोलियम इंडस्ट्री का ज़रा कार के जो पेट्रोल से चलने वाली कारें हैं वे उतनी अच्छी नहीं करेंगी क्योंकि उनका डिमांड कम होता जा रहा है। तो इस ढंग से इंडस्ट्री का ग्रोथ देखते हैं और अंत में देखते हैं कैसा भाई इस इंडस्ट्री में सबसे अच्छी कंपनी कौन है और सबसे फिसड्डी कंपनी कौन सी है। तो जो सबसे अच्छी कंपनी रहेगी उसका वैल्यूएशन ज़्यादा होगा, हम लोग उसके स्टॉक खरीदने के लिए रिकमेंड कर देंगे, और जो पिछड़ती हुई कंपनी बोल होगी उसको हम लोग बोल देंगे ठीक है बेच दो। यहाँ पे जो है सो इसने वो सब कुछ भी नहीं किया है। पहली बात तो कि 2015 से पहले का तो कोई केस अडानी का या डाटा होना ही नहीं चाहिए। अमेरिकन गवर्नमेंट भी कहते कि सात साल से पुराना डाटा तुम डिस्ट्रॉय कर दो। ये जो है सो इस रिपोर्ट में अडानी को बदनाम करने के लिए लिया गया है 2010 का डाटा, 2004 का डाटा, उन्नीस सौ अंठानवे का डाटा। अरे भाई, जब तुम ये बोल रहे हो कि पिछले तीन साल में अडानी का सबसे ज़्यादा ग्रोथ हुआ, ठीक है, तो फिर तीन साल का डाटा दो ना कि अडानी ने क्या क्राइम किए, क्या फ्रॉड किया। अब ये पहले का क्या दे रहे हो, उसमें कौन सा केस चला था, केस तो झूठे भी चलते हैं। हाँ, ये कहते हैं कि अडानी पे बहुत सारे केस चले थे या उसके रिलेटिव्स पे, ठीक है, केस तो चले थे लेकिन उसमें किसी में उसको सज़ा नहीं हुई। कोर्ट ने कहा कि नहीं नहीं ये तो केस ऐसे ही झूठा था, और झूठा केस होता है क्योंकि मैं पहले एक्साइज इंस्पेक्टर भी था, तो एक्साइज इंस्पेक्टर में तो भाई बड़ी करप्शन थी। आजकल मैं नहीं कह सकता क्योंकि अब जीएसटी है, अब ठीक है, मैं अब चूँकि नौकरी छोड़ दिया हूँ इसलिए ज़रा सच बोल सकता हूँ तो उसमें, और मैं इसीलिए वो नौकरी छोड़ भी दिया क्योंकि वहाँ बहुत ज़्यादा करप्शन थी। तो मेरे जो साथी इंस्पेक्टर लोग थे वे लोग जो हैं तो अपना कंपनियों को हरास करने के लिए केस बना देते थे कि अच्छा चलो कुछ पैसा दे जाएगा, झूठा ही केस बना दिया। अब उस टाइप से अडानी पे भी ढेर सारे केस बने, और लेकिन जब वो कोर्ट में गया, उसी डिपार्टमेंट के ही अपीलेट कोर्ट में, सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट तो बाद की बात है, वो सारे में अडानी छूट गया है। तो इसलिए जो है तो ये लोग कह भी रहे हैं कि यहाँ पे शायद लिखे हैं, देखिए इनके पेज पे ये लिख दिए हैं कि the Adani group has repeatedly faced allegations of corruption, money laundering and theft of taxpayer funds totaling an estimated US dollar seventeen billion. लेकिन ये सिर्फ एलिगेशन है, ठीक है, ये सिर्फ एलिगेशन है, प्रूफ नहीं हुआ। अब बाद में investigations have either been stalled or stonewalled by various arms of Indian government, यानी कि इंडियन गवर्नमेंट ने जो सो उसको कह रहे हैं कि स्टोन वॉल किया या स्टॉल किया, नहीं, उनको कोर्ट में जाकर के सबसे जो सो ये मिल गया, मतलब उन्होंने कुछ भी इलीगल नहीं किया था।
जब उनका इलीगल किया ही नहीं तो फिर ये सब लिखने की क्या ज़रूरत है भाई? ये सब तो लिखना गलत बात है। न तो ये रेलिवेंट हैं और न ही जो है सो लीगल है, क्योंकि लीगली तो सात साल से पुराना डाटा देखना ही नहीं चाहिए स्टॉक वैल्यूएशन में। ये जो कह रहे हैं 85 परसेंट इसका डाउन होना चाहिए, ये 25 साल के क्राइम के पीछे से या 15 साल के इसके गड़बड़ी के एलिगेशन से, वो बिल्कुल गलत है। तो इसमें कोई मेरिट तो है नहीं। इसलिए भले मैं अडानी का मेरे पास कोई स्टॉक नहीं है, ना ही मैं कभी इन्वेस्ट किया हूँ, और अभी तो मैं इंडिया नया नया आया हूँ अमेरिका छोड़ करके, तो इसलिए जो है सो मेरा जो भी है वो बिल्कुल फेयर असेसमेंट है। मेरे पास किसी भी कंपनी का कोई स्टॉक नहीं है, ठीक है। तो मैं जो है सो फेयरली इवेलुएट कर रहा हूँ as a professor of economics and finance and as a CFA charter holder, क्योंकि सीएफए चार्टर होल्डर लोगों को ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है, मोरल रिस्पॉन्सिबिलिटी, कि वे बिल्कुल सही वैल्यूएट करें, नहीं तो उनका सीएफए चार्टर छीन लिया जाएगा। अगर किसी ने कंप्लेन किया कि भाई ये तो मुंह देख करके बोल दिया था, तो उनका सीएफए चार्टर छीना भी जाता है कि हाँ भाई तुमने फ़ायदा कमाया झूठ बोल करके, और उसके बाद उनको ज़िंदगी भर सीएफए चार्टर नहीं मिलती है। तो एक बार चली गई तो चली गई। तो मेरे पास तो सीएफए चार्टर भी है, तो इसलिए जो है सो मैं तो कभी वैसा किया ही नहीं, और मैं पास्ट में भी कई कंपनियों के स्टॉक किए का इवैल्यूएशन किए हुए हूँ और मैं एक में भी गलत नहीं हुआ। तो ये तो रिपोर्ट मुझे बिल्कुल गलत लग रहा है। और अब समस्या ये है कि डैमेज तो इसने कर दिया, अडानी के तो वेल्थ करीब सिक्सटी सेवेंटी परसेंट चले गए। अब क्या उसको रिवाइव किया जा सकता है? तो उत्तर है हाँ, रिवाइव तो किया जा सकता है। उसके लिए या तो मोदी जी कुछ कर लें, हालांकि उनके पास कोई ऐसा आर्थिक सलाहकार है नहीं जो कि इसका तोड़ उनको बता पाए। और दूसरा, नहीं तो अडानी को मैं खुद सलाह दूँ कि भाई चलो ऐसे कर लो, मोदी जी जाके मिल लो उनसे, ये प्रपोजल दे दो और तुम्हारा सारा पैसा, आपका सारा पैसा जो वापस आ जाएगा। तो ये हो सकता है बहुत आसानी से, एक हफ्ते के अंदर ही उनका पूरा फॉर्चून रिवाइव हो सकता है। लेकिन हाँ, ये है कि भारत सरकार में तो ऐसे कोई अर्थशास्त्री नहीं है जो कि मोदी जी को ये समझा सकें कि अच्छा ये उसने तो धोखाधड़ी कर दी, साजिश तो कर दी हिंडनबर्ग ने और अपना पैसा कमा भी गया। तो अब है कि चूंकि अडानी तो अपने देश का one of the biggest companies है, तो इसलिए जो है सो भाई ये तो इंडिया का लॉस है ना, फॉरेन करेंसी भी इंडिया से चली जाएगी बाहर, तो वो सब बचाने के लिए है कि मोदी जी को कुछ करना चाहिए। ये आ, मतलब कि इतनी बड़ी कंपनी को इस आ, क्या कहेंगे दुर्भाग्य से बचाना चाहिए।
तो ठीक है, उसका तरीका है, फाइनेंस का तरीका फाइनेंस से ही ठीक किया जा सकता है, और वो मैं तो जानता ही हूँ फॉर श्योर। तो देखिए अभी आगे क्या होता है। अब अब आप लोग यही बताइए कि इसने झूठ लिखा या सच लिखा। तो इसने जो भी लिखा, जो भी डाटा दिया, जो भी केसेस दिए, वो है तो सच, लेकिन वो सच आधा सच है। युधिष्ठिर की तरह की अश्वत्थामा मारा गया और उसके बाद जो है सो ये आधा सच जो है वो झूठ से भी ज़्यादा हानिकारक होता है। तो वही चाल इन लोगों ने चला है, ये क्लियर कट साजिश है। अब तो आप लोग भी समझ गए होंगे। और मैं जो है सो अडानी के साथ हूँ या जो भी मोदी जी जो भी जो भी बोले, मैं उन लोगों के साथ हूँ, क्योंकि ये तो क्लियर कट झूठ है भाई। तो ठीक है, आशा है आप लोग एंजॉय किए होंगे इस वीडियो को और कुछ सीखे भी होंगे। अगर आपको इंटरेस्टिंग लगा तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और सब्सक्राइब भी कीजिएगा, क्योंकि यह मेरा पहला वीडियो है। अगर आप सब्सक्राइब कर लेंगे तो मैं आगे भी और वीडियो बनाऊंगा और आपको मालूम होता जाएगा। सबसे पहले आपको मिलेगा रिपोर्ट। और मुझ जैसा पढ़ा लिखा आदमी कोई है नहीं यहाँ पे संसार में पूरे, क्योंकि मैं 40 साल से इकोनॉमिक्स और फाइनेंस पढ़ रहा हूँ। ठीक है, जैसे आईएएस की नौकरी छोड़ा, इंडियन इकोनॉमिक सर्विस की नौकरी छोड़ा, प्रोफेसर था वो भी छोड़ दिया, अमेरिका में प्रोफेसर था, इंडिया में नहीं, अमेरिका में इकोनॉमिक्स का प्रोफेसर था और फाइनेंस का। और फिर एमबीए करके मैं कॉर्पोरेट वर्ल्ड में गया यही सब सीखने के लिए, और एक्चुअल में मेरा इस पर एक्सपीरियंस भी है। तो इस ढंग से जो है इसीलिए मैं इतना कॉन्फिडेंटली आप लोगों को बता दिया। और फिर जो है सो चलिए देखते हैं आगे क्या होता है। सो मेरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। लाइक करना और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। फिर मुलाकात होगी। Bye bye.